गायत्री वर्गा चार वेद्धा विच ओर कोई मंतर नहीं है। संसार दे सारे दुखा दे तिन कारण हन। अग्यानता, काट अते मोह। हुन अगला स्वाल ए पैदा हुन्दा है कि एनना सारे दुखा दा हल की है। गायत्री दी सूचना प्रकिती दियां तिन तारा मादी सही वर्तो करके ए तिनने दुख दूर किते जा सकदे हन। हरी शक्ती द्वारा अग्यानता, श्री शक्ती द्वारा काट अते क्ली शक्ती द्वारा मोह। दूर किता जा सकदा है। पगती दास रूप है, जित्थे पगती दे रूप विच गायत्री है, उत्थे शिरी नरायन दे निवास होन विच कोई संदे नहीं है। परमात्मा दी शक्ती ही गायत्री है, जो गायत्री दे नेडे जान्दा है वो पवित्तर रहन्दा है। आतम कल्यान लई मानादी शुद्धी जरूरी है। गाइतरी दे उपासक जमक ते जस्विता पैदा होना सुभाविक है। एक ते जस्वी ते मनस्वी व्यक्ती कुदर्ती तोर ते हर दिशा वीच सफलता प्रापत करदा है। पुस्तक विच्चो कुझ प्रशन। वेद दी जननी कौन है? गाईतरी नू तृपदा क्यों किहा जन्दा है? अजेहे कई स्वाला दे जवाब दिन्दे होए तो हड़े सामने एक छोटी जही पुस्तक पेश किती जा रही है जो साड़े सार्या नू गाईतरी दा सरूप अते रहस बारे दस दी है पुस्तक दे कुजंश गाईतरी उपासना सब्तो उत्तम सब्तो उच अते सदीवी उपासना है इसदा परबाव अते परिनाम संदीगद अते बेमिसाल है होर उपासना पदतियां अपने टीचया नू प्रापत करन वीच अवसमर्थ है हो सक्दियाहन पर गाईतरी उपासना वीच अजे ही कोई रुकावट नहीं है गाईतरी वेदा दी जन्नी है एपापा दा नाश करन वाली है इस्तो वद स्वरग अते तरती उत्ते कोई पवित्तर मंतर नहीं है नरक वर्गे समुंदर विच डिगण वाले नो हाथ फाड़ के बचाउन वाली गाईत्री ही है उस तो स्वर्ग अते तर्ती ते कोई नहीं है जो आतम शक्ति नो आज शक्ति नाल जोड़न दा विध्या जान दे हन और अपने आपनो चंगे बच्चे सिद्ध कर दे हन और गाईत्री दे रूप विच सरव शक्ति मान माता तो बेंतला प्रापत करदा है जी में शेहद फुला दा सार है अते क्यो उधार है इसे तरह सदबुद्धी ता मंतर है इसे लए इसनू मुकुट मनी केहा जानदा है सदबुद्धी गलत मारगते चलनवाला अते अस्थिर मती वाला वी गायत्री प्रभाव तो उचपादनू प्रापत कार लनदा है फिर मुक्ती होनी यकीन नी है जो लोग पवित्तरता अते अडोलता नल गायत्री दी उपासना कर दे हन वो आतम ला प्रापत कर दे हन पुस्तक दे कुछ बिंदू ब्रह्मा दी उडजा तो गायत्री दाउ गायत्री साधना दाउ देश आतम कल्यान दी सरव उच उपासना